Welcome back to Asset Guide YouTube channel. आज के इस वीडियो में हम निफ्टी और बैंक निफ्टी का एनालिसिस करेंगे। कल क्या मार्केट रहा है और आज क्या रहने वाला है, दोनों चीज़ें देखेंगे। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं और आपको एक एक चीज़ समझाते हैं बारीकी के साथ। तो सबसे पहले हम बात करते हैं निफ्टी की। आप अपनी स्क्रीन पर चार्ट भी देख पा रहे होंगे। हम बैंक निफ्टी निफ्टी फिफ्टी का डेली टाइम फ्रेम पर चार्ट एनालिसिस कर रहे हैं और यहाँ पर अगर हम देखें तो बीस हज़ार बीस हज़ार एक सौ पर मार्केट ने आ, अपना हाई बनाया था और उसके बाद मार्केट डाउन गया था नीचे की तरफ। आप ये बड़ी रेड कैंडल देख पा रहे होंगे, लेकिन कल मार्केट ने थोड़ा सा सस्टेन किया और वापस से पॉजिटिव साइड में जाने की कोशिश की, लेकिन मार्केट बीस हज़ार एक सौ के रेजिस्टेंस को टच नहीं कर पाया और उसके नीचे ही क्लोज हो गया। रीजन इसके पीछे ये था कि मार्केट यहाँ से जो इसका ऑल टाइम बीस हज़ार हाई था, ट्वेंटी के जो हाई बनाया हुआ था मार्केट का पहले ही, उसके ऊपर निफ्टी ट्रेड कर रहा था। इस वजह से यहाँ पर ट्रेडर्स जो थे वो थोड़े डर में थे कि भाई इसके ऊपर जो नया हाई है वहाँ पर सस्टेन नहीं कर पाए। अब हम बात करते हैं बैंक निफ्टी में, क्योंकि बैंक निफ्टी ने कल प्रीवियस डे के हाई को ब्रेक किया है। उसके पीछे का क्या रीज़न था, वहाँ पर बायर इतने एग्रेसिव क्यों हो गए, निफ्टी में क्यों नहीं हुए, उसका रीज़न हम देख चुके हैं। क्योंकि यहाँ पर जो आ, ला, लास्ट हाई था वो बीस हज़ार के नीचे था और मार्केट कल बीस एक बीस हज़ार एक सौ को टच करके वापस आया था। तो यही रीज़न था कि अब बायर थोड़े से यहाँ पर डरे हुए थे। अब हम बात करते हैं बैंक निफ्टी की। तो बैंक निफ्टी में अगर देखा जाए तो कल मार्केट ने 45,860 के हाई को तोड़ा है और मार्केट कल 46,000 की फिगर को टच करके आया है। 46,000 मार्केट ने कल टच किया है। और देखिए यहाँ पर सेम पैटर्न वही मिलता है निफ्टी वाला, और इसमें जो है इस ग्रीन कैंडल ने कल की कैंडल को एनगल्फ कर लिया है, यानी कि अपने आप में ढक लिया है। तो यहाँ पर हम देख सकते हैं बायर थोड़े से एग्रेसिव मोड में है और अभी मार्केट को ऊपर लेकर जाने की कोशिश कर रहे हैं, क्योंकि यहाँ पर अगर हम लास्ट रेजिस्टेंस की बात करें तो मार्केट का लास्ट रेजिस्टेंस छियालीस हज़ार दो सौ से छियालीस हज़ार चार सौ तक के बीच है। छियालीस हज़ार तीन सौ पचास हम यहाँ पर लेकर चलते हैं, क्योंकि मार्केट सस्टेन नहीं किया डेली चार्ट पर, लेकिन अगर हम यहाँ पर छोटे टाइम फ्रेम के चार्ट पर जाएंगे तो ये मार्केट हमें थोड़ा सा सस्टेन करता हुआ दिखाई देगा। और ये यहाँ पर हम पैंतालीस हज़ार नौ सौ आज का मार्केट क्लोज मानते हैं, यानी कि कल का।
पैंतालीस हज़ार नौ सौ। तो यहाँ पर देखिए ये साइंस लगी इसके पीछे। कल बायर ने यहाँ पर बेफिक्र होकर बाइंग की और एक्सपायरी था बैंक निफ्टी का कल, आज निफ्टी का एक्सपायरी है, तो निफ्टी में भी कुछ आतंक सा होने वाला है आज। देखिए बैंक निफ्टी हमें अभी यहाँ पर बाइंग जोन होने की प्रोबेबिलिटी है, तो निफ्टी में, बैंक निफ्टी में चांसेस हैं कि मार्केट ऊपर तक जाएगा, छियालीस हज़ार दो सौ की फिगर को टच कर सकता है और वहाँ पर यदि सस्टेन करके मार्केट ऊपर जाता है तो हमें एग्रेसिवली कॉल देखनी पड़ेगी और यहाँ से मार्केट अगर नीचे जाता है तो हम पुट की तरफ यहाँ पर अपनी नज़र बना के रखेंगे। लेकिन कंडीशन यही है कि मार्केट बैंक निफ्टी वालों के लिए छियालीस हज़ार दो सौ के इर्द गिर्द जो है कुछ देर सस्टेन करना चाहिए, कुछ देर मतलब एक से दो घंटा। हालांकि यहाँ पर अगर हम पिछले टाइम की बात करें तो यहाँ पर एक दो तीन चार पाँच छः, यहाँ पर सिक्स डेज का कंसोलिडेशन हुआ था, उसके बाद मार्केट ने नीचे का रुख किया था, फिर यहाँ पर कंसोलिडेशन हुआ और मार्केट ने ऊपर का रुख किया। अब देखते हैं यहाँ पर मार्केट कितने दिन बिताता है और उसके बाद एक नई डायरेक्शन बनाता है। अब देखिए हमने निफ्टी और बैंक निफ्टी दोनों को देख लिया। निफ्टी में हमें कॉल की साइड में जाने में थोड़ा डर लगता है, निफ्टी में हम पुट की तरफ बेझिझक जा सकते हैं और इसी रेंज में रहने की कोशिश करेंगे, क्योंकि यहाँ पर पहले भी ऑल टाइम हाई तो चल ही रहा है और ये थोड़ा सा रेजिस्टेंस लेवल है, तो ये रेजिस्टेंस पर अगर सस्टेन मार्केट कर जाता है तो नए हाई बनाएगा और ये पॉसिबल होगा अगर बैंक निफ्टी जो है यहाँ से ऊपर जाएगा, यहाँ पर बैंक निफ्टी सस्टेन करके यहाँ से ऊपर जाने की कोशिश करेगा तब। अब चलिए ये सारी चीज़ें तो हो गई। अब इनको जो पुश करेंगे, दो मेजर कंपोनेंट हम जिनकी बात करेंगे यहाँ पर, पहला कंपोनेंट हो जाएगा हमारा H D F C, Reliance, I C I C I और इन्फोसिस। देखिए यहाँ पर अगर हम बात करते हैं निफ्टी के लिए, तो निफ्टी के लिए रिलायंस और एच डी एफ सी, मतलब ये चारों ही कम, रिलायंस, H D F C, I F C और आई सी आई सी आई बैंक, ये चारों कम में चारों कंपोनेंट ज़रूरी हैं। लेकिन अगर हम बैंक निफ्टी की बात करें तो यहाँ पर एच डी एफ सी और आई सी आई सी आई बैंक, ये दो कंपोनेंट ही काफ़ी हैं। लेकिन हम यहाँ पर मेजर दो कंपोनेंट की बात करेंगे क्योंकि उसी से मार्केट का पता हमें लग जाएगा, एक आइडिया लग जाएगा। तो हम आ गए हैं यहाँ पर, हमने रिलायंस का चार्ट ओपन किया है और रिलायंस के चार्ट पर अगर हम डेली टाइम फ्रेम में बात करें तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मार्केट एक छोटे से रेजिस्टेंस और सपोर्ट के बीच में है, यानी कि यहाँ पर मार्केट जो है थोड़ा सा मूवमेंट कर रहा है। अभी यहाँ से अगर इस रेजिस्टेंस को तोड़कर मार्केट ऊपर जाता है यहाँ पर 2580 के रेजिस्टेंस तक अगर मार्केट पहुँचती है तो हमें बैंक हमें निफ्टी जो है वो ऊपर की साइड मूव करती हुई नज़र आएगी। और अगर ये इस रेजिस्टेंस को नहीं तोड़ता है, इस वाले डाउन ट्रेंड को मार्केट फॉलो करता है, ये जो डाउन ट्रेंड चला हुआ है इसे ही फॉलो करता है, तो फिर हमें निफ्टी जो है वो नीचे की तरफ मूव करती हुई नज़र आएगी। अब हम बात कर लेते हैं HDFC bank की तरफ। ये हम ओवरऑल मार्केट का डायरेक्शन एनालाइज कर रहे हैं आने वाले टाइम के लिए और आजकल के लिए। तो आज के लिए हम छोटे टाइम फ्रेम पर भी बात करेंगे। अभी फ़िलहाल यहाँ पर देख लेते हैं HDFC bank के क्या कंडीशन है। तो HDFC bank भी सेम वही डाउन ट्रेंड को फॉलो कर रहा है और यहाँ पर ये सर्वाइवल मिला है दो चार दिन का। तो अगर हम यहाँ पर देखें तो ये कुछ टाइम यहाँ पर मार्केट कंसोलिडेट हुआ और एक दो तीन चार पाँच छः सिक्स डेज का हाई इसने बना चुका है। अब मार्केट यहाँ पर सब ये रेजिस्टेंस पर है। अगर इस रेजिस्टेंस को ब्रेक करके HDFC bank ऊपर चलता है तो बैंक निफ्टी जो है वो हाई बनाएगा और बैंक निफ्टी कहीं ना कहीं निफ्टी को भी ऊपर की साइड पुश करेगा। तो ये चीज़ हमें देख के रखनी है। हालांकि ये सप्लाई जोन है, ये रेजिस्टेंस है मार्केट का, और इस रेजिस्टेंस पर हमें ज़्यादातर शॉर्ट टर्म के लिए और ट्रेंड को भी अगर हम देखें तो रिलायंस HDFC bank जो है वो नीचे जाता हुआ दिखाई दे रहा है। तो HDFC bank हो चाहे रिलायंस हो, दोनों का रुख हमें थोड़ा सा भले से ही एक दो दिन के लिए शॉर्ट टर्म में वो ऊपर हो, लेकिन हमें नीचे की तरफ जाता हुआ दिख रहा है। यानी कि निफ्टी और बैंक निफ्टी में गिरावट आने वाली है, आप इसके लिए तैयार रहिए। अब हम बात करते हैं निफ्टी एक्सपायरी को किस तरीके से ट्रेड करेंगे, क्योंकि आज है निफ्टी की एक्सपायरी। तो निफ्टी की एक्सपायरी के लिए मैं सबसे पहले यहाँ पर पाँच मिनट का टाइम फ्रेम चेंज कर देता हूँ। अब इसके बाद देखिए यहाँ पर, यहाँ ये जो रेंज है कल की, यहाँ मार्केट ने थोड़ा सा कंसोलिडेट किया, उसके बाद मार्केट ऊपर चला, फिर मार्केट ने जो है यहाँ पर ये जो रेजिस्टेंस बनाया, इस रेजिस्टेंस से मार्केट ने थोड़ा सा पुल बैक किया, फिर ये सपोर्ट हुई, सपोर्ट हुई बीस हज़ार तिरसठ की और रेजिस्टेंस हुआ बीस हज़ार नब्बे का। तो बीस नब्बे, बीस हज़ार नब्बे और बीस हज़ार तिरसठ, इसके बीच में कल मार्केट ने टाइम बिताया। इंट्राडे के लिए ये तीस पॉइंट कैप्चर करने का बड़ा अच्छा मौका था। और अगर हम बात करें इसको बड़े टाइम फ्रेम में तो ये कंसोलिडेशन फेज था, लेकिन अगर आप छोटे-छोटे इंट्राडे में देखिए, इंट्राडे में आपको इन्वेस्टमेंट नहीं करना होता है, ऑप्शन में भी आपको इन्वेस्टमेंट नहीं करना होता है। और जैसी मार्केट की अभी पोजीशन है, यहाँ पर लॉन्ग पोजीशन की काफ़ी दिक्कतें चल रही हैं, तो आपको छोटे-छोटे पॉइंट, छोटे-छोटे टारगेट ही यहाँ पर बुक करने पड़ेंगे और छोटा-छोटा प्रॉफिट लेकर अगर आप चलेंगे तो काफ़ी बेनिफिशियल रहेंगे। पुट में ही आपको ध्यान रखना है, अगर कॉल में जाएगा तो हम यहाँ पर देखिए हमारा प्रोस्पेक्टिव यहाँ पर पुट की साइड में है, अगर कॉल में मार्केट जाएगा तो हमें थोड़े आ, हम कम क्वांटिटी के साथ कॉल में जाएंगे और अगर मार्केट पुट में जाता है तो हम अपने फुल कैपेसिटी के साथ फुल ट्रेड करेंगे। अब हम यहाँ पर अपना दे देते हैं Disclaimer, हम यहाँ पर Disclaimer भी दे देते हैं। तो देखिए Asset Guide पर हम किसी भी प्रकार की कोई फाइनेंशियल एडवाइस नहीं देते, हम सेबी से रजिस्टर्ड नहीं हैं, हम अपने एक्सपीरियंस के बेस पर आपको केवल एजुकेशन प्रोवाइड करते हैं। अगर आपको हमारी एजुकेशन अच्छी लगती है, आप सीख रहे हैं, तो फिर आप अपना अपने फाइनेंशियल स्टेप्स ले सकते हैं। अदरवाइज़ आप अपने निवेश से पहले किसी से भी रजिस्टर्ड फाइनेंशियल एक्सपर्ट से राय लें, क्योंकि ऑप्शंस में जिस तरीके से बेनिफिट होते हैं उसी तरीके से यहाँ पर आप अपने लॉस भी कर सकते हैं। तो आज की इस वीडियो में फ़िलहाल इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नई इन्फॉर्मेशन के साथ। तब तक के लिए कीप वॉचिंग Asset Guide.